हेलो दोस्तों, आज हम फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आज हम चैप्टर नंबर सेवन को करेंगे fair play. Fair play जो है दो फ्रेंड्स के बारे में है। Has your best friend ever done something you thought was wrong? What what did you do then? Did you keep quiet or did you tell your friend what you thought? Read the story about two friends who had to decide what was more important, friendship or enmity, और a sense of what is right and what is wrong. तो इसमें बताया गया है कि क्या कभी तुम्हारे दोस्त ने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है, अगर किया है तो क्या तुमने कभी उसको बताया है कि ये रॉन्ग है। ये जो स्टोरी है वो भी टू जो टू फ्रेंड्स के बारे में है। <clears throat> क्या चीज़ इंपॉर्टेंट वो रखते हैं, अपनी फ्रेंडशिप को रखते हैं या फिर अपनी दुश्मनाई को रखते हैं, क्या चीज़ राइट है क्या चीज़ रॉन्ग है, इसमें ये बताया गया है। पार्ट वन है Jumman Sheikh and Aglu Chaudhary were good friend. Jumman Sheikh और अगलू चौधरी जो है अच्छे दोस्त थे। So strong was their bond of friendship that when either of them went away from the village the other looked after his family. उनके अंदर इतना अच्छा बॉन्ड था कि जब भी उनमें से कोई भी एक गांव से बाहर जाता है तो दूसरा उसके परिवार का ध्यान रखता है। बहुत Both were greatly respected in the village. दोनों का गांव में खूब सम्मान है। Jumman had an old aunt who had some property. Jumman की एक आंट है जिसकी कुछ प्रॉपर्टी है। आंट उसकी चाची ताई जो भी कुछ लगाओ, इंग्लिश में आंट बोलते हैं, उसकी कुछ प्रॉपर्टी है। This she transfer to him on the understanding that she would stay with him and he would look after her. और उन्होंने जो है उसकी जो आंट है उन्होंने वो सारी प्रॉपर्टी जो है उसको जुम्मन को ट्रांसफ़र की है इस शर्त पे कि वो उसका ध्यान रखेगा। The arrangement work well for a couple of years. कई सालों तक जो है अरेंजमेंट अच्छे से चलता रहा, ऐसे ही जो है वो उसको खाना देता रहा। Then the situation change. अब जो है स्थिति बदल गई थी। Jumman and his family were tired of old relatives. अब जो जुम्मन और उसका जो परिवार है वो अब उनको पसंद नहीं था, जो ओल्ड रिलेटिव्स है, जो वो बूढ़ी औरत है उसके साथ संबंध उसको पसंद नहीं थे। Jumman became an indifferent to her as his wife who grudged even the little food that the old lady wanted every day. और जो जुम्मन की जो वाइफ है वो भी जो है उस बूढ़ी औरत को बिल्कुल थोड़ा सा खाना देती थी हर रोज। She swallowed these insult along with her food for a few month. उसने जो है अपनी इस बेइज्जती को कुछ दिनों तक तो जो है चुप रही, वो अपनी इस बेइज्जती को चुपचाप सहन करती रही कुछ मंथ तक। But patience has its limit. लेकिन जो है पेशेंस की भी कुछ हद होती है, हम हमारी जो है सहन शक्ति की भी कुछ हद होती है। One day she spoke to Jumman. एक दिन उसने जुम्मन को बोला, माई सन, मेरे प्यारे बेटे, it is now obvious that I am not wanted in your house, कि मैं तुम्हारे घर में रहना नहीं चाहती। Kindly give me a monthly allowance so that I can set up a separate kitchen. वो कहता है कि तुम मुझे अलाउंस होता है हर महीने पैसे देने, कुछ पैसे फिक्स पैसे होते हैं, कि तुम हर महीने मुझे कुछ अलाउंस दो जिससे जो है मैं एक अपना अलग रसोई घर बना सकूं।
My wife knows best how to run the house, be patient, said Jumman shamelessly. Jumman ने जो है बड़ी शेमलेसली होता है शर्म से, शेमलेसली मतलब कि शर्म को महसूस भी नहीं किया, उसने ये बोला कि मेरी वाइफ जानती है कि घर को कैसे चलाना है, इसलिए जो है तुम थोड़ा धैर्य रखो। This made his aunt very angry and she decided to take her case to the village panchayat. और इस बात पर जो आंट है उसको बहुत गुस्सा आया और उन्होंने डिसाइड किया कि मैं जो है ग्राम पंचायत के पास जाऊंगी। For many days the old lady was seen talking to the villagers, explaining her case and seeking their support. जो है कई दिनों तक जो बूढ़ी औरत है वो गांव वालों के पास गई, अपनी कहानी को बताया और वो ऐसे सोच रही थी कि वही उसको ही सपोर्ट करें। Some sympathized with her, कुछ ने उसको सहानुभूति दी, अदर लाफ्ड एट हर, कुछ उस पर हंसे, and a few other advised her to make it up with her nephew and his wife. और कुछ ने कहा कि तुम चुपचाप जो है अपने भतीजे और उसकी पत्नी के साथ ऐसे ही रहते रहो। At last she came to Aglu Chaudhary, फिर लास्ट में वो जो है अगलू चौधरी के पास गई जो कि जुम्मन शेख का फ्रेंड है, एंड स्पोक टू हिम, और उसको बोला you know you know चाची Jumman is my best friend, how can I go against him. तो अगलू ने क्या कहा, अलगू ने क्या कहा कि चाची तुम जानते हो कि जुम्मन मेरा बेस्ट फ्रेंड है तो मैं उसके अगेंस्ट कैसे जा सकता हूँ। But it is right my son to keep mum and not say what you considered you and fair, plead and old lady. Old lady ने कहा क्या बेटा ये कोई फेयर है कि तुम इस बात पर भी मम होता है चुप रहना, कि तुम एक चुप रहोगे इस बात पर, उसने मेरे साथ कितना बुरा किया, क्या तुम यहाँ पर भी अपनी फ्रेंडशिप को भी आगे रखोगे। Come to the panchayat and speak the truth, she said. उसने बोला कि पंचायत में आओ और सच बोलो। Algu did not reply, Algu ने जो है रिप्लाई नहीं किया। But her words keep ringing in his ears, लेकिन जो वो शब्द थे उस बूढ़ी औरत के उसके कानों में वो गूंजते रहे। The panchayat was held the same evening under an old banyan tree. उसी जो है शाम को जो पंचायत है वो बरगद के पेड़ के नीचे रखी गई। Jumman stooped up and said, Jumman खड़ा हुआ और बोला, the voice of panchayat is the voice of God, की पंचायत की जो आवाज़ है वो भगवान की आवाज़ है। Let my aunt nominate the head panch, अब जो है मेरी आंट को जो है हेड पंच नॉमिनेट करने का मौका दिया जाए। I will abide by her decision, और मैं खुश हूँ जो वो डिसीजन लेंगे। The panch knows neither friends nor enemy. What do you say to Algu Chaudhary? The old lady announced. Old lady ने अनाउंस किया कि जो है पंच का ना तो कोई दोस्त होता है ना ही कोई दुश्मन होता है, तुम क्या सोचते हो अलगू? Fine replied Jumman hiding his joy over the unexpected piece of luck. जो जम्मू जुम्मन है वो कहता है अच्छा है, और वो मन ही मन में बहुत खुश हो रहा है कि अब तो जो जो अनाउंसमेंट होएगी, जो रिजल्ट निकलेगा वो मेरे ही फेवर में आएगा। चाची you are aware of my friendship with Jumman said Algu. Algu ने कहा कि चाची तुम आप जो है मेरी और जुम्मन की जो फ्रेंडशिप से अवेयर तो हो, आपको पता तो है कि हम फ्रेंड्स हैं। I know that replied the aunt, but I also know that you will not kill your conscience for sake of friendship. चाची कहती कि हाँ मैं जानती हूँ तुम दोस्त हो, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि तुम जो है दोस्ती के लिए अपने अंतर्मन को नहीं मारोगे। God lives in heart of the panch, भगवान जो है पंच के दिल में निवास करते हैं। And his voice is the voice of God, और जो है पंच की आवाज़ ही भगवान की आवाज़ होती है। And the old lady explain her case, और ओल्ड लेडी ने जो है अपना केस एक्सप्लेन किया। Jumman said Algu you and I are old friends. Jumman ने कहा कि अलगू और मैं हम पुराने दोस्त हैं। Your aunt is as dear to me as you, और तुम्हारी आंट इतनी ही तुम्हें प्रिय है तो इतनी ही मुझे प्रिय है। Now I am a panch, अब मैं एक पंच हूँ। You and your aunt are equal before me, तो तुम और तुम्हारी आंट मेरे सामने बराबर हो। What have you to say in your defence, तुम्हें अपने बचाव में कुछ कहना है। थ्री इयर्स अगो, तीन साल पहले, बिगेन जुम्मन, जुम्मन ने स्टार्ट किया कि तीन साल पहले my aunt transfer her property to me, कि मेरी आंट ने जो है अपनी प्रॉपर्टी को मेरे नाम पर कर दिया था। I promise to support her as long as she lived, और मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं उनको सपोर्ट करूंगा, उनका सहारा बनूंगा जब तक मैं, जब तक वो जिएंगी। I have done all I could, और मैंने सब कुछ किया जो मैं कर सकता था। There have been a couple of quarrels between my wife and her but I can't stop it. वो कहता है कि लड़ाई होती है मेरी वाइफ और इनके बीच में और मैं उस झगड़े को समाप्त नहीं कर पाता। Now my aunt is claiming a monthly allowance for me, अब जो मेरी आंट है वो मुझसे मांग रही है कि हर महीने जो है मुझे पैसे दो, भत्ता दो। This is not possible, और यह पॉसिबल नहीं है। That's all I have to say, मुझे सिर्फ यही कहना है। Jumman was cross examine by Algu and others, Jumman को जो है एग्जामाइन किया गया, अलगू ने भी किया और जो दूसरे और पंच है उन्होंने भी किया। Then Algu announced we have gone into the matter carefully, in your, in our opinion Jumman must pay his aunt a monthly allowance और else the property goes back to her. तो सभी ने फैसला लिया, सभी को जो है डीपली उसको मैटर को समझा, तो उन्होंने फैसला लिया कि भाई जुम्मन को जो है मंथली अलाउंस देनी पड़ेगी, नहीं तो वो जो है प्रॉपर्टी को वापस उसी के नाम पे कर दे। Now the two friends were seldom seen together. अब जो है, अब जो आपस में जो दोस्त है वो कभी कभार एक दूसरे को देखते हैं। The bond of friendship between them was broken. अब उनका जो आपस में जो बॉन्ड था फ्रेंडशिप का वो टूट चुका था। In fact Jumman was Algu's enemy and wanted to revenge. और जो जुम्मन है वो अलगू का दुश्मन बन गया है और उसे वो बदला लेना चाहता है। पार्ट थ्री है। Days passed and as ill luck would have it Algu Chaudhary found himself in a tight spot. अब जो है दिन बीतते गए, अब जो है अलगू चौधरी के बुरे दिन आ रहे थे। One of his fine pair of bullocks died, उसका जो है एक अच्छा बैलों का जोड़ा मर चुका था। And he sold the other to the Samjhu Sahu, और उसने जो है दूसरा जोड़ा जो है साहू को बेच दिया था। एक कर ड्राइवर ऑफ विलेज, जो गांव का जो है एक कर ड्राइवर है, जो बैलगाड़ी चालक होता है गांव का, वो वो है। The understanding was that, understanding क्या थी, Sahu would pay the price of bullock in the months time, कुछ महीनों का समय रखा गया था और उसी टाइम के अंदर जो है साहू को उस बुलक जो बैल बेचे गए हैं उनके पैसे देने हैं। It so happened that the bullock died within a month, और ऐसा ऐसा हुआ कि जो बैल लिया गया था वो एक ही महीने में मर गया। Several month after the bullock's death Algu remind Sahu of money he had not yet paid, और फिर जो है अलगू को याद आया कि उसको तो जो है साहू से पैसे लेने हैं जो उसने अभी तक नहीं दिए हैं। Sahu got very annoyed, I can't pay you a penny for the wretched beast you sold me. वो साहू कहता है कि मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा जो तुमने जो है मेरे साथ ये किया कि तुमने मेरे को ऐसे बैल बेच दिए जो एक महीने के अंदर ही मर गई, मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा। He brought us nothing but ruin, उसने मेरे को कुछ नहीं दिया, केवल मेरा विनाश ही किया है। I have a bullock, मेरे पास एक बैल है, use it for a month, तुम एक महीना उसको यूज़ करो, and then return it to me, और फिर मेरे को वो वापस दे दो। वो कहता है कि मैंने तो कुछ कमाया ही नहीं उनसे, तो मैं क्यों दूँ पैसे, तुम मेरा बैल ले जाओ और एक महीना यूज़ करके उसको वापस दे दो। No money for the dead bullocks he said and उसने कहा कि मैं मरे हुए बैल के लिए कोई पैसे नहीं दूंगा। Algu decided to refer the case to the panchayat, Algu ने डिसाइड किया कि मैं अपना केस पंचायत के पास लेकर जाऊंगा। For second time in a few months, कुछ दूसरी बार जो है कुछ ही महीनों में preparation for holding the panchayat were made and the both the parties start meeting people seeking their support. और दोनों वहीं पे जो है कुछ महीने बाद फिर से जो है पंचायत लगी है और दोनों पार्टी जो है अपने अपना व्यू दे रही है कि भाई क्या बात है। The panchayat was held under the old banyan tree, panchayat फिर से जो है बरगद के पेड़ के नीचे लगी। Algu stood up and said, Algu खड़ा हुआ और बोला, the voice of the panch is the voice of God, let Sahu nominate the head panch, I will abide by his decision. वो कहता है कि जो पंच की आवाज़ है वो भगवान की आवाज़ है और साहू ने जो है नॉमिनेट करना था, अब पंच को चुनना था कि वो किससे अपना फैसला सुनवाएगा और जो वो कहेंगे मैं उसको मान लूंगा। Sahu saw his chance and proposed the name of Jumman. Algu's heart sank and he turned pale, but what could he do? अब साहू खड़ा हुआ और उसने जो है जुम्मन को अपना पंच चुना। अब जो है अलगू के मन में थोड़ा सा ये आया कि भाई अब तो जो फैसला है वो मेरे फेवर में वैसे भी नहीं आएगा क्योंकि वो तो अपना बदला लेगा, लेकिन वो कर क्या सकता है, उसका चेहरा जो है पीला पड़ चुका था। The moment Jumman become head panch, इस जो मोमेंट पर जो है जुम्मन है वो हेड पंच था। He realise his responsibility as जज, अब उसको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी जिम्मेदारी पता है एक जज के रूप में, and the dignity of his office, और जिस पद पर वो है उसको उसकी डिग्निटी का भी पता है।
Could he seated in that high place, कि वो कहाँ कितने ऊंचे स्थान पर अब बैठा हुआ है। Have his revenge now, क्या वो अब भी बदला लेगा। ही थॉट एंड थॉट, वो सोचता रहा। No, he must not allow his personal feeling to come in the way of speaking the truth and doing justice. वो कहता है कि मैं अपनी पर्सनल फीलिंग को न्याय के रास्ते में नहीं आने दूंगा। Both Algu and Sahu started their cases. Algu और साहू अपना अपना केस उन्होंने स्टार्ट किया। They were cross examined and the case was considered deeply. दोनों को जो है, दोनों के पक्षों को सुना गया और फिर जो है केस को बहुत गहराई से देखा गया। Then Jumman stood up and announce, फिर जुम्मन खड़ा हुआ और उन्होंने जो है अनाउंस किया, it is our opinion that, यह हमारा निर्णय है कि Sahu should pay Algu the price of bullock, कि साहू को जो है बैलों के प्राइस अलगू को देने पड़ेंगे। When Sahu bought the bullock it suffered from no disability और डिसीज, क्योंकि जब साहू ने उस बैल को खरीदा था उसको कोई भी बीमारी नहीं थी। The death of bullock was unfortunate, अब जो है जो मृत्यु हुई है बैल की वो तो अचानक हुई है। But Algu can not be blamed for it, तो हम अलगू को कैसे ब्लेम कर सकते हैं इसके लिए। Algu could not contain his feeling. He stood up and said loudly over and over again, victory to the panchayat, this is justice, God live in the voice of panch. अब जो अल-, अलगू है वो अपने जो है फीलिंग्स को अंदर नहीं दबा पाया और वो एकदम से खड़ा होके बोला कि आज जो है पंचायत की जीत हुई है और यही न्याय है, भगवान जो है पंचों में निवास करते हैं। Soon after Jumman came to Algu, फिर जो है जो जुम्मन अगलू के पास आ, अलगू के पास आता है, एम्ब्रेस हिम एंड सेड, और उसको आलिंगन करके कहता है, since the last panchayat, last panchayat से I had become your enemy, मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था। Today I realised what it mean to be a panch, लेकिन आज मुझे रियलाइज हुआ है कि एक पंच होने के नाते क्या-क्या जिम्मेदारियां होती हैं। As a panch, a panch has no friend और एनिमी, एक पंच का ना कोई दोस्त है ना कोई दुश्मन है। ही नोज ओनली जस्टिस, वो केवल न्याय को जानता है। Let no one deviate from the path of justice and truth for friendship और एनिमिटी, कहता है कि कोई भी उसको जो है न्याय के रास्ते से भटका नहीं सकता और ट्रूथ फॉर फ्रेंडशिप और एनिमिटी, या, या किसी दुश्मनाई के लिए या फिर किसी दोस्ती के लिए कोई उसको जो है न्याय के रास्ते से भटका नहीं सकता। Algu embrace his friends, Algu ने जो है अपने दोस्त को गले लगाया, एंड वेप्ट, और रोने लगा, and his tear washed away all the dirt of misunderstanding between them, और उसके आंसुओं ने जो है उनके बीच में जितना भी मतभेद था सभी को उसके आंसुओं ने धो दिया। तो बाय बाय दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।